दोस्तों, आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो हम बात करेंगे कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे लिखा जाता है। तो दोस्तों, आज का वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखने में पाउली प्रिंसिपल, Hund's रूल और Aufbau प्रिंसिपल की हेल्प ली जाती है। दोस्तों, इन तीनों ही प्रिंसिपल को मिला करके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखा जाता है। दोस्तों, मैंने इन तीनों ही टॉपिक पर अलग अलग वीडियो बना रखा है, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर उन तीनों ही वीडियोज को देख सकते हैं। दोस्तों, लेकिन मैं फिर भी यहाँ पर शॉर्ट में उन तीनों ही प्रिंसिपल के बारे में समझाता हूँ। दोस्तों, सबसे पहला है हमारा Aufbau प्रिंसिपल। दोस्तों, Aufbau का जो प्रिंसिपल वो ये कहता है the electrons are filled in atomic subshell in increasing order of their energy. The orbital which lowest energy is filled up before filling of the orbitals of higher energy. दोस्तों, Aufbau प्रिंसिपल जो है वो ये कहता है कि एटॉमिक सबसेल में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो उन सबसेल की बढ़ती हुई एनर्जी के क्रम में भरे जाते हैं। मतलब इसका ये है कि जिस सबसेल के पास कम एनर्जी होती है वो पहले भरा जाता है और जिस सबसेल के पास ज़्यादा एनर्जी होती है वो बाद में भरा जाता है। तो दोस्तों, यहाँ पर कुछ सबसेल की एनर्जी का क्रम दिया हुआ है। दोस्तों, सबसे पहले जो इलेक्ट्रॉन है वो वन एस में भरा जाएगा, उसके बाद टू एस में, उसके बाद टू पी में, फिर थ्री एस में, फिर थ्री पी में, फिर फोर एस में। तो दोस्तों, ऐसे करते करते इलेक्ट्रॉन भरा जाएगा। तो दोस्तों, ये Aufbau प्रिंसिपल के बारे में हो गया। दोस्तों, अब पाउली प्रिंसिपल की तरफ चलते हैं। दोस्तों, पाउली का जो प्रिंसिपल है वो ये कहता है in an atom a maximum of two electrons can occupy the same orbital. तो दोस्तों, पाउली का प्रिंसिपल जो है वो कहता है कि किसी भी एटम में जो दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन ही एक ही ऑर्बिटल में रह सकते हैं। तो दोस्तों, इस पाउली के प्रिंसिपल के बेस पर हम ये कह सकते हैं कि the maximum number of electrons filled in. दोस्तों, एस सबसेल में जो मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो टू हो सकता है, पी सबसेल में maximum number of electron six, D subshell में maximum number of electron ten है और एफ सबसेल में maximum number of electron fourteen हो सकता है। दोस्तों, ये पाउली प्रिंसिपल हो गया। दोस्तों, अब हम हुंड रूल की तरफ चलते हैं। तो दोस्तों, हुंड ने जो रूल दिया था वो है in an atom electron pairing will not takes place in orbitals of same energy until each orbital is singly filled. तो दोस्तों, जो हुंड ने रूल दिया था वो ये था कि जो इलेक्ट्रॉन्स के जो सबसेल होते हैं या उनको या जो सेम एनर्जी के ऑर्बिटल्स है उनमें इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग तब तक नहीं होती है जब तक कि प्रत्येक ऑर्बिटल में एक एक इलेक्ट्रॉन ना भर जाए। तो दोस्तों, ये तो इन तीनों प्रिंसिपल के बारे में हो गया। दोस्तों, जब हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं तो एस सबसेल को जो इस तरह से दिखाया जाता है एक डब्बे से, क्योंकि एस में एक ऑर्बिटल होता है, पी सबसेल में तीन ऑर्बिटल होते हैं, इसलिए पी सबसेल को इस तरह से दिखाया जाता है। डी सबसेल में पांच ऑर्बिटल होते हैं, इसलिए डी सबसेल को ऐसे दिखाया जाता है।
और जो एस एफ सबसेल है, एफ सबसेल में सात ऑर्बिटल होते हैं, इसलिए एफ सबसेल को ऐसे दिखाया जाता है। तो दोस्तों ये तो अब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखने की जितनी भी बेसिक चीज़ें हैं उनके बारे में हो गया। दोस्तों अब हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले हमने हाइड्रोजन एटम लिया है। दोस्तों हाइड्रोजन का तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है वो है वन एस वन। तो दोस्तों जैसा कि आपने Aufbau प्रिंसिपल से देखा था कि जो इलेक्ट्रॉन है वो सबसे पहले वन एस ऑर्बिटल में भरा जाता है क्योंकि इसकी एनर्जी सबसे कम होती है। तो दोस्तों वन एस में हमने इलेक्ट्रॉनों को भरा है, यहाँ पर चूंकि केवल एक ही इलेक्ट्रॉन है इसलिए वन एस वन हो गया। दोस्तों यहाँ पर एस सबसेल को दिखाया गया है और इसमें एक इलेक्ट्रॉन को ये भर दिया गया है। तो दोस्तों इस तरह से हाइड्रोजन का हो गया। दोस्तों अब हम हीलियम की तरफ चलते हैं। दोस्तों हीलियम में जो होते हैं वो दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम Aufbau के प्रिंसिपल से सबसे पहले जो इलेक्ट्रॉन है वो वन एस सबसेल में भरा जाएगा। दोस्तों वन एस सबसेल में पहला इलेक्ट्रॉन हमने हाइड्रोजन की तरफ भर दिया, ये वाला। तो दोस्तों इसके बाद जब हुंड का रूल लगता है कि जब इलेक्ट्-, एक इलेक्ट्रॉन भर गया तो उसके बाद इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग होगी। तो दोस्तों इस तरह से इसमें एक दूसरा इलेक्ट्रॉन ऐसे भर दिया गया जिसकी डायरेक्शन नीचे की तरफ करी गई है। तो दोस्तों इस तरह से जो हीलियम है इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया वन एस टू। तो दोस्तों हीलियम का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है उसको इस तरह से भी लिखा जाता है बड़े बड़े ब्रैकेट के अंदर ही एच ई। दोस्तों अब हम लिथियम की तरफ चलते हैं। दोस्तों लिथियम का जो इलेक्ट्रॉनिक नंबर मतलब एटॉमिक नंबर वो थ्री होता है। दोस्तों सबसे पहले Aufbau प्रिंसिपल से जो इलेक्ट्रॉन है वो वन एस ऑर्बिटल में भरा जाएगा। जब वन एस ऑर्बिटल भर जाएगा उसके बाद टू एस ऑर्बिटल में भरा जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर वन एस में इलेक्ट्रॉनों को भरा गया है, वन एस में दो इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं पाउली के प्रिंसिपल से। तो दोस्तों यहाँ पर हमने दो इलेक्ट्रॉनों को भर दिया है। दोस्तों जब ये ऑर्बिटल जो है वो पूरा भर गया है तो उसके बाद दूसरे ऑर्बिटल में च-, चलेंगे जिसकी एनर्जी वन एस से थोड़ी ज़्यादा है, मतलब टू एस में। तो दोस्तों टू एस में हमने इलेक्ट्रॉन को भरा है, टू एस में केवल एक ही इलेक्ट्रॉन है इसलिए इसकी डायरेक्शन ऊपर की तरफ हो गई है। तो दोस्तों इस तरह से लिथियम का भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया। दोस्तों अब हम बेरिलियम की तरफ चलते हैं। दोस्तों बेरियम का जो एटॉमिक नंबर है वो फोर होता है। तो दोस्तों हम सबसे पहले वन एस ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉनों को भरेंगे। दोस्तों जैसा कि पाउली के प्रिंसिपल से था कि एस सबसेल में जो मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो टू हो सकता है, इसलिए यहाँ पर एस सबसेल में दो इलेक्ट्रॉनों को भरा गया और जो बाकी बचा हुआ दो इलेक्ट्रॉन है उसको दूसरे टू एस सबसेल में भरा गया है। तो दोस्तों इस तरह से बेर, बेरिलियम का एटॉमिक नंबर फोर है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसका होगा one S two two S two. तो दोस्तों उसको यहाँ पर दिखाया गया है।
ये वाली जो है ऑर्बिटल, ये वन, वन एस है और ये टू एस है। दोस्तों ये तो बेरिलियम तक हो गया। दोस्तों अब हम एटॉमिक नंबर पाँच वाले एटम की तरफ चलते हैं। दोस्तों अगला है बोरॉन। दोस्तों बोरॉन में पाँच इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो दोस्तों इनको जब भरा जाएगा तो सबसे पहले Aufbau के प्रिंसिपल से हम इसको सबसे पहले वन एस में भरेंगे। वन एस में पाउली के प्रिंसिपल से दो इलेक्ट्रॉन ही भरे जा सकते हैं, इसलिए दो इलेक्ट्रॉन भर गए। उसके बाद वन एस भर गए तो उससे ज़्यादा एनर्जी टू एस की होती है, जैसा कि Aufbau प्रिंसिपल में बताया गया था, इसलिए टू एस में इलेक्ट्रॉनों को भरेंगे। टू एस में भी जो है maximum number of electron two है, एस सबसेल जहां भी आएगा उसमें जो मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन है वो दो ही भरे जा सकते हैं, तो दो इलेक्ट्रॉन इसमें भी भर गया। अब इसके बाद एक इलेक्ट्रॉन बचता है तो उस इलेक्ट्रॉन को टू एस से ज़्यादा एनर्जी वाले सबसेल में भरा जाएगा। दोस्तों टू एस से ज़्यादा एनर्जी जो होती है वो टू पी की होती है, इसलिए टू पी में एक इलेक्ट्रॉन को भरा गया है। तो दोस्तों इस तरह से हम इसको यहाँ पर देख सकते हैं, ये वन एस सबसेल हो गया, ये टू एस सबसेल हो गया और उसके बाद ये टू पी सबसेल हो गया। यहाँ पर केवल एक ही इलेक्ट्रॉन भरा गया है। दोस्तों ये तो बोरॉन के बारे में हो गया। दोस्तों अब हम कार्बन की तरफ चलते हैं। दोस्तों कार्बन का जो एटॉमिक नंबर होता है वो सिक्स होता है। तो सबसे पहले Aufbau के प्रिंसिपल से वन एस में इलेक्ट्रॉनों को भरेंगे, फिर टू एस में, जब टू एस और वन एस और टू एस भर जाएगा उसके बाद टू पी में भरेंगे। तो दोस्तों इस तरह से इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया one S two, two S two, two P two. तो दोस्तों हम जब इसको ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉनों को भर कर देखेंगे तो वन एस में दो इलेक्ट्रॉन ये भरे गए हैं, फिर उसके बाद टू एस में भरे गए हैं। दोस्तों इसके बाद टू पी में यह इसे भरा गया है। दोस्तों जैसा कि हुंड ने बताया था कि सेम एनर्जी को ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग तब तक नहीं होती है जब तक कि उस सेम एनर्जी के सब ऑर्बिटल में एक एक इलेक्ट्रॉन ना भर जाए। तो दोस्तों यहाँ पर जो टू एस में दो इलेक्ट्रॉनों को भरना है, सबसे पहले हम यहाँ भरेंगे फिर यहाँ भरेंगे। दोस्तों ऐसा हम नहीं कर सकते दोनों इलेक्ट्रॉन को यहीं पर भर दे, तो ये हमारा गलत होगा। तो दोस्तों हुंड का यही रूल है। दोस्तों अब हम नाइट्रोजन की तरफ चलते हैं। दोस्तों नाइट्रोजन में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम वन एस में भरेंगे। वन एस में दो इलेक्ट्रॉन भर दिए गए हैं, फिर टू एस में भरेंगे, टू एस में भी दो इलेक्ट्रॉन हो गए और फिर टू पी में भरेंगे। टू पी में तीन इलेक्ट्रॉन बचे हैं तो तीन इलेक्ट्रॉनों को इस तरह से भर दिया जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से ये नाइट्रोजन का हो गया। दोस्तों अब हम ऑक्सीजन की तरफ चलते हैं। दोस्तों ऑक्सीजन में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है one S two, two S two, two P four.
तो दोस्तों यहाँ पर ये वन एस का हो गया, ये टू एस और ये टू पी। दोस्तों हुंड का रूल यहाँ पर फॉलो होता है। दोस्तों हुंड ने बताया था कि जब सब ऑर्बिटल में एक जो सेम एनर्जी के ऑर्बिटल है, जब सब ऑर्बिटल में एक एक इलेक्ट्रॉन भर जाएगा उसके बाद इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग होगी। तो दोस्तों यहाँ पर हमने सब ऑर्बिटल में एक एक इलेक्ट्रॉनों को भर दिया है, तो उसके बाद इलेक्ट्रॉन की जो पेयरिंग हो रही है, तो वो जो लास्ट इलेक्ट्रॉन है वो ये वाला हुआ। तो दोस्तों इस तरह से ऑक्सीजन का हो गया। दोस्तों फ्लोरीन में भी ऐसा ही है। फ्लोरीन में यहाँ पर one S two, two S two, फिर जो पांच इलेक्ट्रॉन बचे हैं वो टू पी में भर दिए जाएंगे। तो दोस्तों ये वन एस हो गया, ये टू एस हो गया और ये टू पी हो गया। ऑक्सीजन में यहाँ तक भरा था, अब इसमें एक इलेक्ट्रॉन और भर गया फ्लोरीन में, तो जो दूसरा इलेक्ट्रॉन है यहाँ तक तो पेयरिंग हो चुकी थी, ऑक्सीजन तक वैसा ही भरा जाएगा। फ्लोरीन में जो आठ इलेक्ट्रॉन है वो ऑक्सीजन की तरह ही भरे जाएंगे, लेकिन जो आखिरी इलेक्ट्रॉन आया है वो यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन है वो ये भरा जाएगा, ये वाला जो है इलेक्ट्रॉन। तो दोस्तों इसी तरह से नियॉन का भी भरते हैं। दोस्तों नियॉन का एटॉमिक नंबर जो है वो दस होता है, तो इसमें electronic configuration one S two, two S two, two P six हो गया। तो दोस्तों यहाँ पर ये वन एस हो गया, टू एस हो गया और यहाँ पर नौ इलेक्ट्रॉन तक तो, तो फ्लोरीन की तरह ही भरे जाएंगे, लेकिन जो दसवां इलेक्ट्रॉन है वो यहाँ पर ये, ये यहाँ पर भर देंगे, तो ये हमारा फ्लोर नियॉन का हो गया। तो ये नियॉन का आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से मैंने दस एटॉमिक नंबर वाले तक को एक्सप्लेन कर दिया है। तो दोस्तों अब इसके आगे की तरफ चलते ही हैं। दोस्तों ऐसा ही सोडियम का होता है। सोडियम का नियॉन की तरह जितना भी लिखा है, नियॉन का जो होता है, जो आप।